नमस्कार दोस्तों, हार्ड वर्क और स्मार्ट वर्क, आप सभी ने ये दोनों शब्द आमतौर पर सुने ही होंगे। आप सभी इन दोनों शब्दों का मतलब भी भली भांति समझते होंगे। हार्ड वर्क वह कार्य होते हैं जिनमें शारीरिक बल की अधिक आवश्यकता होती है, और वहीं दूसरी ओर स्मार्ट वर्क वो कार्य होते हैं जिनको बहुत ही सरलता से किया जा सकता है। परंतु इन दोनों शब्दों का मतलब बस यही समाप्त नहीं होता। हम इनके नाम से ही इनका मतलब समझते हैं। हार्ड वर्क, हार्ड यानी मुश्किल, कठिन, वर्क यानी काम, कठिन कार्य जिसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है, वो हार्ड वर्क कहलाता है। वहीं दूसरी ओर smart work, smart work, smart हम कभी हम बहुत बार कहते हैं ना कि ये इंसान बहुत ही स्मार्ट है, बहुत ही इंटेलिजेंट है। क्यों कहते हैं हम ऐसा? क्योंकि वो इंसान अपनी बुद्धि का प्रयोग बहुत ही अच्छी तरीके से करता है, बिल्कुल सही समय पर करता है। इसीलिए हम या तो उसे स्मार्ट कहते हैं या फिर इंटेलिजेंट। यही है स्मार्ट वर्क। स्मार्ट वर्क में हम अपनी बुद्धि का अधिक से अधिक प्रयोग करते हैं, या यूं कहूं कि हम सिर्फ अपनी बुद्धि का ही प्रयोग करते हैं और कोई चीज़ करने की आवश्यकता ही नहीं होती। ये थे इन दोनों शब्दों के मतलब। और अब अगर हम इन दोनों शब्दों के फायदे व नुकसान के बारे में चर्चा करें तो स्मार्ट वर्क ही बेहतर है। आप सभी ने वो कथन तो सुना ही होगा, smart work is better than hard work. क्यों कहते हैं हम ऐसा? क्योंकि हार्ड वर्क में बहुत कड़ी मेहनत लगती है, जिससे हम शारीरिक और मानसिक दोनों रूपों से बहुत ज़्यादा थक जाते हैं। उसके बाद हम ना तो अपने शरीर का प्रयोग कर पाते हैं और ना ही अपनी बुद्धि का। इसलिए हार्ड वर्क को ज़्यादा महत्व नहीं दिया गया है। वहीं स्मार्ट वर्क, स्मार्ट वर्क करने से हमें बस अपनी बुद्धि का अच्छे से प्रयोग करना है। वो काम जो हम स्मार्ट वर्क द्वारा करेंगे वो काम समय से पहले भी हो सकता है, समय की बचत होती है और हमें किसी भी प्रकार की थकान नहीं होती। इसलिए स्मार्ट वर्क को ज़्यादा महत्व दिया गया है। तो अब हम एक बार फिर से कह सकते हैं that smart work is better than hard work. नमस्कार दोस्तों, Hindi Story Tube में आप सभी का स्वागत है।
तो हमारी आज की कहानी का शीर्षक है प्यासा कौवा। अ अभी वीडियो को स्किप मत कीजिएगा। मैं जानती हूँ कि आप सभी ने ये कहानी ज़रूर सुनी होगी, ऐसा कोई भी नहीं होगा जिसने ये कहानी नहीं सुनी, और अगर नहीं सुनी तो कोई बात नहीं, हम आज सुन लेंगे। लेकिन जिन्होंने सुन रखी है ये कहानी, जो अधिक से अधिक जनता होगी, वो इस वीडियो को स्किप ना करें, क्योंकि इस वीडियो में हम इसी पुरानी कहानी को सुनेंगे एक नए वर्जन में फॉर न्यू जनरेशन। तो चलिए शुरू करते हैं। प्यासा कौवा। तो आप सभी को इस कहानी का कहानी के बारे में पता ही होगा। इसमें एक कौवा होता है, उसे बहुत ज़्यादा प्यास लग रही होती है। वो जंगल में इधर उधर भटक रहा होता है। फिर उसे दूर कहीं एक घड़ा दिखाई देता है जो पानी से पूरा भरा हुआ होता है। अब कौवा उस घड़े के ऊपर जाके बैठता है, परंतु उसकी जो चोंच होती है वो घड़े में पानी तक नहीं पहुंच पाती। वो बहुत परेशान हो जाता है। फिर कौवा आसपास पड़े कंकड़ों को देखता है। अपनी बुद्धि का इस्तेमाल करके वो बहुत ही मेहनत करके एक एक कंकड़ उठाकर उस घड़े के ऊपर आके बैठता, फिर उस कंकड़ को घड़े में डाल देता। ऐसा उसने कई बार किया, बहुत मेहनत की। क्या है ये? Hard work. ऐसा कर करके कंकड़ डाल डाल के पानी ऊपर आ जाता है, फिर वो अपनी प्यास बुझा लेता है। तो ये हार्ड वर्क था, परंतु इसमें उस कौवे ने अपनी बुद्धि का थोड़ा इस्तेमाल भी किया। अब हम अगर बात करें इस कहानी के न्यू वर्जन की फॉर न्यू जनरेशन, तो कौवा कौवे को बहुत प्यास लगी होती है, इसमें भी वही है। उसे घड़ा दिखता है, वो उसके ऊपर जाके बैठता है, कोशिश करता है अपनी चोंच पहुंचाने की, परंतु नहीं दिखता, नहीं पहुंच पाती उसकी चोंच पानी तक। आसपास पड़े हुए कंकड़ों को भी देखता है, लेकिन वो कंकड़ नहीं उठाता इस बार। थोड़ा आगे जाता है, एक स्ट्रॉ लाता है कहीं से। स्ट्रॉ सबको पता होगा जिससे हम जूसेस वगैरह पीते हैं। एक स्ट्रॉ, लंबा सा पाइप होता है, पतला सा छोटा सा, वो लाता है, घड़े में डालता है और मज़े से अपनी प्यास बुझा लेता है, पानी पी लेता है। यही थी हमारी आज की कहानी। तो इस कहानी में नया क्या था? उसने इस बार कंकड़ नहीं डाले, मेहनत नहीं की, बस एक स्ट्रॉ लिया और पानी पी लिया। ये था स्मार्ट वर्क। बुद्धि का प्रयोग करा। बुद्धि का प्रयोग तो उसने पुरानी कहानी में भी किया था, कंकड़ डाले थे, परंतु इस बार ज्यादा प्रयोग किया उसने अपनी बुद्धि का, और तभी हम इसे कहेंगे स्मार्ट वर्क।
इसलिए मैं फिर से एक बार कहती हूँ, smart work is better than hard work. Smart work में हम अपने समय की बचत कर सकते हैं। हम किसी भी प्रकार से ना शारीरिक ना मानसिक रूप से कभी भी थकते नहीं हैं। तो बस आपके लिए भी इस कहानी से यही शिक्षा है कि आप स्मार्ट वर्क कीजिए, क्योंकि अब है न्यू जनरेशन और अब तो हमारे पास इतनी अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी भी है, हम आराम से स्मार्ट वर्क कर सकते हैं। हाँ, क्या पता जब ये कहानी पहले बनी हो तब ऐसी टेक्नोलॉजी हो ही ना, क्या पता तब स्ट्रॉ भी ना बना हो, इसलिए बेचारे कौवे को हार्ड वर्क करना पड़ा था। परंतु अब ऐसा नहीं है। अब हमारे पास इतनी अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी है, मशीन्स है, जिसे हम आसानी से स्मार्ट वर्क कर सकते हैं और बुद्धि तो है ही है। तो आप भी स्मार्ट वर्क करें, जैसे अभी इस कहानी में उस कौवे ने किया, वो भी न्यू जनरेशन के साथ घुल मिल रहा है। तो आप भी स्मार्ट वर्क कीजिए इस कौवे की तरह, because smart work is better than hard work. मैंने बहुत बार बोल दी है लाइन इस कहानी में, कोई बात नहीं, क्योंकि हमारी आज की कहानी का थीम की थीम ही यही लाइन थी। तो धन्यवाद दोस्तों, आशा करती हूँ कि आपको ये कहानी पसंद आई होगी। प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करें। धन्यवाद, जल्दी मिलेंगे आपसे अगली कहानी में।